हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे प्रश्न नंबर साठ। इस प्रश्न में हमें दिया गया है आधार ए बी और आधार ए बी लेकर हमें बनाना है एक त्रिभुज जिसका आधार कोण सी तथा वी दो भुजाओं का अंतर दिया गया है। अब इस सम में हमें तीन चीजें दी गई हैं। आधार ए बी, आधार ए बी हम मेंशन कर लेंगे, आधार कोण सी, ये हमें आधार कोण सी दिया गया, अपने आप से ले लेंगे, और वी दो भुजाओं का अंतर दिया गया है। इस समय ये ध्यान रखना है बनाते हुए कि जब भी हमें दो भुजाओं का अंतर दिया है, अंतर हमेशा छोटा लेना है, छोटा शो करना है। अगर हमें अंतर की जगह जोड़ दिया गया होता तो हम बड़ा शो करते। ये वाली जो अंतर है, वो जोड़ है, जोड़ हमेशा बड़ा शो करते और अंतर है तो वो छोटा शो करेंगे। दूसरी बात, जो हम इसमें आधार कोण लेंगे वो हम छोटा लेंगे, मतलब न्यून कोण जो भी आप यहाँ पर बनाएंगे वो कम एंगल का आप यहाँ बनाएंगे। इसका जो रीज़न है, अगर हम बड़ा एंगल बना देते हैं तो हमारे सम बनाने में हमें दिक्कत आएगी, वो मैं आपको भी बाद में बताती हूँ। पहले हम सम बनाते हैं। तो सबसे पहले प्रश्न नंबर साठ, हमें जो जो चीज़ें दी गई हैं हम वो यहाँ पर मेंशन कर लेंगे। हमें दिया गया है आधार, अपनी मर्जी से हम आधार ले लेंगे और आधार ए बी, और हमें दिया गया है आधार कोण, तो हम आधार कोण अपनी मर्जी से यहाँ पर शो कर लेंगे कहीं पर भी। और आधार कोण का जो नाम है वो हमें सी दिया गया है, तो हम आधार कोण का जो नाम है वो सी ही रखेंगे। चाप में अपनी मर्जी से कितनी भी जो जितनी प्रकार मैंने यहाँ खोली है, जब हम आधार कोण बनाएंगे तो इतनी ही प्रकार हमें खुली रखनी है, मैंने आपको बताया हुआ है। और एक हमें दिया गया है भुजाओं का अंतर, दो भुजाओं का अंतर, तो वो मैंने अपने आप से ले लिया यहाँ पर कितना भी, उसका नाम दिया गया है वी, तो हमने वो ले लिया। अब हम सम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जितना मैंने आधार लिया है उतना मैंने आधार यहाँ पर वापस बना लिया, ले लिया यहाँ पर।
अब आधार पर हमें दिया गया आधार कोण, तो हम आधार कोण बनाएंगे। ये जितनी ये प्रकार मेरी खुली हुई है उतनी ही प्रकार को चाप लगा दी और ये मैंने यहाँ से नाप ली। नाप कर ये मैंने आधार कोण सी बना दिया। अब हम क्या करेंगे, जितना हमें ये दो भुजाओं का अंतर दिया गया है, अंतर दिया गया है वी, हम इसको नाप लेंगे। नाप कर ए बिंदु पर प्रकार रखकर उतना हम काट देंगे। जहाँ ये कटा है ये हमारा अंतर है वी, और ये यहाँ पर जो बिंदु है इसका नाम लिख लेते हैं, कुछ भी नाम लिख सकते हैं आप अपनी मर्जी से। मैंने एल लिख लिया और एल को हम बी से दानेदार मिलाएंगे। ये दानेदार मिलाएंगे क्यों? क्योंकि ये हम क्रिया अपने आप से कर रहे हैं, हमें कुछ दिया हुआ नहीं है। और ये जो रेखा आई है दानेदार रेखा, इसका हम समद्विभाग करेंगे। समद्विभाग कैसे? आधी से ज़्यादा प्रकार खोलकर। अब इसको, इस रेखा को हम मिलाते हुए आगे बढ़ाएंगे यहाँ पर, और ये रेखा इसको जहाँ मिलती है वहाँ तक ये हमारी डार्क आ जाएगी। ये वाली लाइन ए से लेकर इसको हम डार्क कर देंगे और ये हमारा थर्ड बिंदु आ गया त्रिभुज का सी, और इसको हम डार्क ही मिला देंगे बी से। और ए बी को भी हम डार्क कर देंगे।
तो ये हमारा त्रिभुज आ गया ABC, जब हमें दो भुजाओं का अंतर दिया गया था तब। इसका नाम हम ओ रख देंगे। और अब मैं आपको ये बता रही थी कि अगर हम ये जो हमारा आधार कोण है, अगर हम इसे थोड़ा बड़ा ले लेते हैं, मतलब न्यून एंगल थोड़ा न्यून कोण बड़ा ले लेते हैं, तो क्या दिक्कत आती है। ये देखिए, इस सब में ये मैंने बनाया, मैंने ये न्यून कोण बड़ा ले लिया। थोड़ा बड़ा लेने पर क्या हुआ, जब मैंने इसको आगे बढ़ाया और इस रेखा का जो ये एल बी रेखा थी इसका समद्विभाग किया, तो ये देखिए आगे जाकर जब मैं इसको इससे मिलाऊंगी तो ये कहीं आगे इस पेपर से भी आगे कहीं निकल जाएगी। तो ये हमारे सम को ठीक, मतलब ये बंद तो जाएगा पर ये बहुत ज़्यादा स्पेस लेगा। तो इसलिए अगर हम पहले ही ध्यान रखें तो हमारा अकॉर्डिंग टू स्पेस हम बहुत ईजिली बना सकते हैं अपने सम को। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है।